हेलो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे porifera के बारे में। हमने protozoa कंप्लीट कर लिया है, ये हमारा सेकेंड फाइलम है। तो चलिए शुरू करते हैं। Porifera एक पोर बियरिंग ऑर्गेनिज्म होता है। पहले के ज़माने में लोग इसे नहाने के स्पॉन्ज के रूप में यूज़ करते थे। जैसे आजकल लोग आर्टिफिशियल यूज़ करते हैं, पहले इसे ही यूज़ किया जाता था। इसका बॉडी स्ट्रक्चर ही कुछ ऐसा था कि इसे बाथ स्पंज के रूप में यूज़ करते थे। आप इसके फिगर को देखेंगे तो इसमें नीचे वाले फिगर को देखिए, अब ऊपर वाला थोड़ा सा टिपिकल है, आपको शायद समझ में ना आए, लेकिन पहले हम नीचे की बात करते हैं, फिर हम ऊपर बात करेंगे, ठीक है। नीचे वाले फिगर में देखिए आपको छोटे-छोटे डॉट्स दिखेंगे, इसे हम ऑस्टिया कहते हैं। और ऊपर की तरफ एक, अ, पोर होगा जो बड़ा होगा साइज़ में, वो ऑस्कुलम है। ऑस्टिया से वाटर अंदर जाता है और ऑस्कुलम से वाटर ऊपर आता है। ये प्रोसेस porifera में चलता रहता है क्योंकि ये एक्वेटिक होते हैं मोस्टली, मोस्टली नहीं, अ, सभी एक्वेटिक होते हैं। ऐसा, अ, कोई भी टेरेस्ट्रियल नहीं होता है या पहाड़ों पे नहीं रहता है, वो सारे के सारे पानी में रहते हैं। हाँ, पानी में चेंजेस हो सकता है, मैराइन हो सकता है या फ्रेश वाटर हो सकता है। फ्रेश भी बहुत कम होता है, मोस्टली मैराइन होते हैं, ठीक है। Porifera में बीच में कैविटी नुमा संरचना होती है, इसे स्पॉन्जोसील कहते हैं। ये कैविटी पैरागैस्ट्रिक कैविटी होती है और इसे ही स्पॉन्जोसील कहते हैं। आप ऊपर वाले स्ट्रक्चर को देखेंगे तो ये ऐसा ही दिखता है। आप चाहें तो गूगल करके देख सकते हैं, तो आपको ओरिजिनल porifera देखने मिल जाएगा। आप स्ट्रक्चर को ध्यान से देखिए तो आपको दिखेगा जो साइड में सेल्स हैं उन्हें पिनेकोसाइट कहते हैं और उसके अंदर की तरफ जो राउंड शेप में फ्लैजला जिसमें निकला हुआ है उन्हें कॉलर सेल्स कहते हैं और बीच वाले भाग को कहते हैं स्पंजोसील। आप देखेंगे पिनेकोसाइट और कोइनोसाइट के बीच में दो लाइंस हैं। ये दो लाइंस वाटर के ट्रांसपोर्टेशन के लिए हैं। ये आगे की तरफ एक पोर है, वहाँ से ये दो लाइंस आई हैं। ये पोर ऑस्टिया कहलाता है। यहाँ से वाटर का ट्रांसपोर्टेशन होता है, वो अंदर आता है और ऑस्कुलम से ऊपर चला जाता है। ऊपर मतलब बाहर चला जाता है। आप इसी के डिटेल स्ट्रक्चर को देखेंगे तो आप ऊपर की साइड देखिए, वहाँ पर कॉलर सेल्स हैं साइड में और इसके बीच में एक ऑस्टिया है जिसे पो, जो पोर है उसे ऑस्टिया कहते हैं और उसके बगल में मीजोहिल है। आप अभी, अभी मैं आपको बताऊंगी कि मीजोहिल क्या होता है। और उसके अंदर एमीबाइड सेल है और स्पिक्यूल है। उसके साइड में आप बगल में आप देखेंगे तो वहाँ पर एपिडर्मल सेल है। तो ये स्ट्रक्चर है। अभी आपने देख लिया कि क्या-क्या चीज़ें porifera में होती हैं। अभी हम इसके, अ, general characteristics को पढ़ेंगे और इसके डिटेल स्ट्रक्चर को समझेंगे कैसे क्या होता है। तो वीडियो में बने रहे। तो चलिए आगे पढ़ते हैं इनके जनरल कैरेक्टर्स क्या-क्या होते हैं।
ये सभी एक्वेटिक होते हैं, मोस्टली मराइन होते हैं, सिर्फ एक ही होता है जो फ्रेश वाटर porifera होता है जिसे स्पॉन्जिला कहते हैं। आप इसको याद करना चाहें तो ऐसे याद कर सकते हैं, स्पॉन्जिला, जिला मतलब गीला, गीला पानी से गीला, तो ये फ्रेश वाटर porifera है जिसे कहते हैं स्पॉन्जिला। आप कुछ भी बना सकते हैं जैसे आपको समझ में आए, याद रहे। ये सेसाइल होते हैं, सेडेंट्री होते हैं, ये मूवमेंट नहीं करते, ये एक सबस्ट्रेटम से जुड़े रहते हैं। मैंने जब आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन के वीडियोस करवाए थे वहाँ पर इन सब के मीनिंग्स बहुत अच्छे से बताए हैं, एक्सप्लेन किए हैं, आप वहाँ पर जाकर पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। नेक्स्ट है पोरस बॉडी। इसमें ऑस्टिया और ऑस्कुलम होते हैं, इनकी बॉडी पोरस होती है, पोर बियरिंग बॉडी होती है, मोस्टली एसिमेट्रिकल होते हैं। एसिमेट्रिकल क्या होता है, जिसमें इन्हें जब हम डिवाइड करते हैं तो टू इक्वल हाफ में कभी डिवाइड नहीं होते हैं, इसी को हम एसिमेट्रिकल कहते हैं। इनके बारे में भी मैंने जो बेसिक इन्फॉर्मेशन के वीडियोस बनाए हैं वहाँ पर बताया है, तो आप वहाँ पर भी पढ़ सकते हैं। सेल लेवल ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है? ये मल्टी सेलुलर तो होते हैं लेकिन इसमें सेल लेवल ऑर्गेनाइजेशन ही होता है, ये टिश्यू नहीं बनते, इसमें टिश्यूज़ नहीं होते हैं। मल्टी सेलुलर है बट नो टिश्यू, इसमें टिश्यू नहीं है। जब टिश्यू नहीं है तो ऑर्गन कहाँ से बनेगा, ऑर्गन सिस्टम कहाँ से बनेगा, तो ऐसा कुछ नहीं होता है। यहाँ पर सिर्फ सेल लेवल ऑर्गेनाइजेशन पाया जाता है, ओनली मल्टी सेलुलर ये होते हैं। आप देख सकते हैं protozoa के बाद नेक्स्ट फाइलम है ये, तो इसमें थोड़ा बहुत ही चेंजमेंट आया है। वो यूनिसेलुलर होते हैं, ये मल्टी सेलुलर होते हैं, बट ये सेल लेवल ऑर्गेनाइजेशन ही होता है, टिश्यू लेवल पर नहीं गया है। नेक्स्ट है सेल एग्रीगेट बॉडी प्लान होती है। मैंने आपको तीन तरीके के बॉडी प्लान्स बताए हैं, जिसमें है tube within tube, blind sac and cell aggregate body plan. जब मैंने आपको ये बताया था तो मैंने आपको ये भी बताया था सेल एग्रीगेट में porifera एग्जाम्पल के रूप में उसको एक्सप्लेन भी किया था। इसमें क्या होता है, जो सेल्स होती हैं कि मल्टी सेलुलर होते हैं तो सेल क्या हो जाती है, इकट्ठा हो जाती हैं, ऑर्गेनिज्म बना लेती हैं, लेकिन ये कभी भी मल्टी सेलुलर होने के बाद भी ये टिश्यूज़ नहीं बनाते हैं। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है पोरीफेरेंस के बारे में। नेक्स्ट पॉइंट है most primitive phylum of animal kingdom. ये मोस्ट प्रिमिटिव फाइलम है Animal kingdom के। मल्टी सेलुलर होते हैं, इनमें कोई जर्म लेयर नहीं होती है, बेचारों के पास कुछ भी नहीं होता है। ए सीलोमेट होते हैं, सीलोम भी नहीं होती है, and do not have neurons, feelings भी नहीं होती हैं। आप समझ लीजिए पोरीफेरेंस कितने बेचारे, क्या ही बताएँ। तो आप जैसे कि जैसे ए सिलोमेट है, बॉडी प्लान है, ऑर्गेनाइजेशन है, सेल लेवल ऑर्गेनाइजेशन और एसिमेट्री है, सिमेट्री क्या होती है, सेसाइल क्या होता है, अगर आप ये सारी चीज़ों को एक बार समझना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं तो मेरा बेसिक इन्फॉर्मेशन का वीडियो है, प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ पर आप समझ सकते हैं, बहुत ही अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं हम इनकी बॉडी के बारे में कुछ चीज़ें अच्छे से समझ लें। इनमें टू लेयर्ड बॉडी वॉल पाई जाती है। बाहर वाली लेयर को कहते हैं पिनेकोडर्म एंड अंदर वाली लेयर को कहते हैं गैस्ट्रोडर्म। ठीक है, अभी आपको डिटेल फिगर दिखाऊंगी, वहाँ पर अच्छे से समझ में आएगा। अभी आप इन सबको एक बार पढ़ लीजिए और ये जो नोट्स हैं ये बेस्ट नोट्स हैं, इनको आप ज़रूर से ज़रूर स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इनको आप लिख लीजिए, बेहतर होगा आपके एग्ज़ाम के लिए, बहुत अच्छा होगा। चलिए नेक्स्ट है कैविटी। इसके अंदर कैविटी जो होती है वो स्पेंजोसील होती है। नेक्स्ट है इसके अंदर जेली लाइक स्ट्रक्चर होता है, उसे मीजोहिल कहते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है इसका। इसमें टू टाइप्स के सेल्स पाई जाती हैं, एमीबोसाइट्स सेल्स और स्केलेटल स्ट्रक्चर बनाने के लिए। आपने देखे होंगे जो पहला फिगर मैं आपको दिखाया था उसमें स्पिक्यूल्स थे और होता है इसमें स्पंजन फाइबर्स। ये इसके स्केलेटल स्ट्रक्चर के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं, इसके अंदर ये पाए जाते हैं। अगर ये नहीं होंगे तो आपको क्या लगता है कि ये इसके अंदर कुछ है ही नहीं, स्पो केवल पोर्स पोर्स हैं, तो ये आ, खड़ा तो रह ही नहीं सकता, ये तुरंत तुरंत गिर जाएगा। लेकिन ये क्यों खड़ा रहता है, ये इसके पीछे के ये कारण है स्पिक्यूल्स और स्पॉन्जन फाइबर्स, ये स्केलेटल स्ट्रक्चर को बनाते हैं। एमीबोसाइट्स जो होते हैं वो कई प्रकार के होते हैं, मैंने सिर्फ यहाँ पर चार हैं जो इम्पॉर्टेंट हैं उनके बारे में लिख दिया है। सबसे इम्पॉर्टेंट इसमें आर्कियोसाइट्स होते हैं, सभी को देख लेते हैं। थीजोसाइट्स वो न्यूट्रिएंट्स को स्टोर करते हैं, स्केलरोब्लास्ट होते हैं वो स्केलेटल स्ट्रक्चर को बनाते हैं, एंड थर्ड नंबर पे सेल्स आती हैं वो गैमीट्स बनाती हैं, एंड फोर्थ नंबर पे जो आर्कियोसाइट है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इनके reproduction के लिए बहुत ज़रूरी है। ये अनडिफ्रेंशिएट सेल्स होती हैं, जब अनफेवरेबल कंडीशन में इसकी बॉडी डिस्ट्रॉय हो जाती है तो ये सेल्स रह जाती हैं और यही सेल्स आगे रीजनरेशन करती हैं, इन्हें रीजनरेशन सिग्निफिकेंट कैपेबिलिटी पाई जाती है। इन्हें टोटीपोटेंट या स्टेम सेल्स भी कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, इसके अंदर पोरीफेरेंस में एलिमेंट्री कैनाल्स नहीं पाई जाती है और इनमें इंट्रासेलुलर डाइजेशन होता है। इंट्रासेलुलर डाइजेशन का मतलब होता है सेल के अंदर डाइजेशन, ठीक है, इन्हें इंट्रासेलुलर डाइजेशन कहते हैं।
आगे बढ़ते हैं, अब पढ़ेंगे पोरीफेरेंस के सबसे इम्पॉर्टेंट सिस्टम के बारे में, कैनाल सिस्टम। इसमें क्या होता है, इस system by which water enters and the sponge's body and exits. इसमें क्या होता है, पानी जो अंदर जाता है ऑस्टियम के थ्रू और स्पॉन्जोसील से होता हुआ ऑस्कुलम से निकल जाता है, वो एक सिस्टम बनाता है, यही कैनाल सिस्टम कहलाता है। मैंने आपको शुरू से मैं काफ़ी बार आपको ये चीज़ बता चुकी हूँ और इसी को हम कैनाल सिस्टम कहते हैं और ये बहुत पूछा जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं जितनी बार भी एक चीज़ें रिपीट करूँ ना, आप उस चीज़ को ये मत कहना कि कितनी बार एक चीज़ बोल रही हैं, ये समझिए कि जितनी बार आप सुनेंगे उतनी बार आपके दिमाग में जाएगा और उतना ही आपको उस चीज़ से रिलेटेड चीज़ें याद रहेंगी। तो Biology आप रट नहीं सकते, आप उसको जितनी बार पढ़ेंगे जितना आपके दिमाग में स्टोर होगा वो उतना ही आपको एग्ज़ाम में काम आएगा। तो जितनी बार हो सके उस चीज़ को पढ़िए, वो शब्द पढ़िए, क्योंकि Biology तो बहुत ज़्यादा है, उसमें बहुत ही टफ वर्ड्स भी हैं, सब कुछ है, लेकिन जितना आप पढ़ें उतना समझ के पढ़ेंगे तो वो उतना ही बेहतर होगा आपके लिए। चलिए अब पढ़ते हैं कैनाल सिस्टम के फंक्शंस को। पहला है कैप्चरिंग फूड। ये फूड पार्टिकल्स को कैप्चर कर लेते हैं। ऑस्टियम से सिर्फ पानी अंदर नहीं आता है, पानी के साथ साथ फूड पार्टिकल्स भी आते हैं और ये उसको कैप्चर करने में भी यूज़ होता है। Gases exchange by general body surface, यहाँ पे जो गैसेस का एक्सचेंज है उसके लिए कोई रिस्पायरेटरी सिस्टम नहीं होता है, ये कैनाल सिस्टम से ही गैसेस का एक्सचेंज होता है और ये रिस्पायरेशन करते हैं, ठीक है। एक्सक्रीशन, एक्सक्रीशन का मतलब होता है नाइट्रोजन वेस्ट जो ये बाहर निकालते हैं, उसके लिए कोई सिस्टम नहीं होता है, कैनाल सिस्टम ही इसका एक्सक्रीशन करते हैं। नेक्स्ट है reproduction. कैनाल सिस्टम के थ्रू गैमीट का ट्रांसपोर्टेशन होता है और जिससे इनका reproduction होता है, तो हम कह सकते हैं कि ये reproduction में भी हेल्पफुल है। तो कैनाल सिस्टम porifera के बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शंस को कंप्लीट करता है। आगे हम अब पढ़ेंगे इसके टिपिकल स्पॉन्ज बॉडी प्लान क्या है, इसकी बॉडी में क्या है, एक बार और अच्छे से देख लेते हैं ताकि हम भूलें नहीं, ठीक है। आप ऊपर वाले फिगर को सबसे पहले देखिए अच्छे से। इसमें पिनाकोडर्म सबसे पहले आप देखिए, पिनाकोडर्म एक लेयर है जिसमें पिनेकोसाइट्स होते हैं, जो साइड में जो सेल्स बनी है वो पिनेकोसाइट्स हैं, और जो ऑस्टियम के पोर्स है ना वो पोरोसाइट्स हैं, और इन्हीं दोनों को मिलाकर पिनेकोडर्म बनता है। ये एक लेयर बन गई।
इसके बगल में आप देखेंगे कि कॉलर सेल्स हैं। कॉलर सेल्स क्या होती हैं आपको पहले बता दिया है। कोनेकोसाइट्स हैं, इन्हें हम कॉलर सेल्स भी कहते हैं। ये यही सेल्स होती हैं जो इंट्रासेलुलर डाइजेशन कहती हैं। इन्हीं सेल्स के अंदर डाइजेशन होता है। ऑस्टियम से वाटर आता है, वाटर के अंदर फूड पार्टिकल्स होते हैं। ये फूड पार्टिकल्स इन्हीं कॉलर सेल्स कोइनोसाइट्स के द्वारा खींच लिए जाते हैं और ये अंदर इंट्रासेलुलर डाइजेशन करते हैं, ठीक है। तो इन्हें हम इस लेयर को कहते हैं गैस्ट्रोडर्म और बगल वाली लेयर को कहते हैं पिनेकोडर्म, ठीक है। समझ में आ गया। आगे अब नीचे की तरफ बीच वाली लेयर को समझ लेते हैं। बीच वाली लेयर को हम मीजोहिल कहते हैं। मीजोहिल लेयर में आपको स्पिक्यूल्स देखने को मिलेंगे और स्पॉन्जिन फाइबर, जो फाइबर धागेनुमा संरचना है वो स्पॉन्जिन फाइबर है और जो स्पिक्यूल कांटे जैसी संरचना है वो स्पिक्यूल है और ये स्पिक्यूल्स जो होते हैं वो कैल्शियम कार्बोनेट और सिलिका के बने होते हैं और जो स्पॉन्जन फाइबर होते हैं ये प्रोटीन के बने होते हैं और ये हो आपको आ, मिलेंगे मीजोहिल के अंदर। ये नॉन सेलुलर लेयर होती है। जो स्पॉन्जन फाइबर है और जो स्पिक्यूल्स हैं यही एंडोस्केलेटन बनाते हैं स्पॉन्जेस का और यही देते हैं स्टेबिलिटी, ठीक है, ताकि ये सीधा खड़ा रहे। तो ये बहुत ही सरल porifera का डायग्राम है। अगर आप कोइनोसाइट को देखना चाहें ध्यान से, क्योंकि कोइनोसाइट बहुत सारे काम करता है। इसके अंदर जो फ्लैजला होता है वो ऊपर की तरफ फ्लो करता है और इसी की वजह से पानी बाहर की तरफ निकलता है, ठीक है। और यही फूड पार्टिकल्स को क्या करते हैं, अट्रैक्ट कर लेते हैं और यही क्या कहते हैं, इंट्रासेलुलर डाइजेशन भी करते हैं। तो ये बहुत सारा काम करते हैं, इनको भी समझ लेते हैं ये कैसे होते हैं, ठीक है। आप नीचे वाले स्ट्रक्चर को ध्यान से देखिए। इसके अंदर माइक्रोविलीज आप ऊपर की तरफ देख सकते हैं, माइक्रोविलीज होती हैं, इन्हें कॉलर कहते हैं, माइक्रोविलीज भी कहते हैं। इसके ऊपर से जो पानी होता है वो निकल जाता है। फ्लैजला आप देखेंगे, फ्लैजला है और आप माइक्रोविली के अंदर येलो कलर की चीज़ देखेंगे वो म्यूकस है। वो म्यूकस क्या करता है, फूड पार्टिकल्स को अट्रैक्ट कर लेता है, ठीक है। तो ये हो गया detail structure of choanocyte and detail structure of sponge. तो आपने काफ़ी बार देख लिया है तो समझ में अच्छे से आ गया होगा। अब हम पढ़ेंगे इसके reproduction को। इसमें दो प्रकार का reproduction होता है, एसेक्सुअल एंड सेक्सुअल reproduction, ठीक है। जो एसेक्सुअल reproduction होता है वो टू टाइप से होता है, इंटरनल बडिंग के थ्रू और रिडक्शन बॉडी के थ्रू, ठीक है। इसमें क्या होता है, आर्कियोसाइट जो मैंने आपको बताया है रीजनरेशन में बहुत बड़ा योगदान देती हैं, उनमें रीजनरेशन की कैपेबिलिटी होती है, वो इसमें बहुत यूज़फुल होने वाली है, ठीक है। जैसे porifera है, जब वो अनफेवरेबल कंडीशन होती है उसके अंदर इंटरनल बर्ड्स बन जाते हैं और इन्हें इसके अंदर आर्कियोसाइट्स होती हैं सेल्स, ठीक है। ये जब अनफेवरेबल कंडीशन है तो क्या होता है, इनकी जो मेन बॉडी होती है वो डिस्ट्रॉय हो जाती है, जो पेरेंटल बॉडी है वो डिस्ट्रॉय हो जाती है और बाद में सिर्फ चार या जो भी इंटरनल बर्ड्स होती हैं, जो भी गैम्यूल्स होते हैं, जिनको हम गैम्यूल भी कहते हैं, वो बच जाते हैं। और यही ईच गैम्यूल्स क्या होते हैं, नए स्पंज को बनाते हैं। Each gemmule give rise to a new sponge favourable condition आने पर। तो ये एक इंटरनल बडिंग जब होती है तो इस तरह से एसेक्सुअल reproduction होता है। एक और टाइप होता है एसेक्सुअल reproduction का, वो होता है रिडक्शन बॉडी के थ्रू, ठीक है। अब porifera है, जब अनफेवरेबल कंडीशन आई तो इसमें क्या हो गया, रिड्यूस बॉडी बच जाती है। आपने अभी इंटरनल बडिंग के अंदर मैंने आपको बताया था कि इसके अंदर आर्कियोसाइट्स होते हैं, लेकिन रिडक्शन बॉडी में जो रिड्यूस बॉडी पार्ट बच जाता है उसमें एमीबोसाइट्स होते हैं, आर्कियोसाइट्स नहीं होते हैं। इसमें एमीबोसाइट्स और सभी साइट्स होते हैं, सभी सेल्स होती हैं, बस आर्कियोसाइट्स नहीं होते हैं, ठीक है। यह एक आ, इसके अंदर एक डिफरेंस है, इसको याद रखिएगा। तो ये एमीबोसाइट्स होते हैं रिडक्शन बॉडी के अंदर, और जैसे ही फेवरेबल कंडीशन आती है तो each reduction body gives rise to a new sponge, एक नए स्पंज को ये बना देते हैं। तो इस तरह से इनका एसेक्सुअल reproduction होता है। अब पढ़ते हैं इनका सेक्सुअल reproduction कैसे होता है। ये हर्माफ्रोडाइट होते हैं। हर्माफ्रोडाइट का मतलब होता है मेल और फीमेल का एक ही बॉडी में होना, ठीक है। इसमें इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है, बाहर कहीं फर्टिलाइजेशन नहीं होता है, बॉडी के अंदर ही फर्टिलाइजेशन होता है, जैसे कि फिगर में देख सकते हैं। इसमें इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है। इनडायरेक्ट डेवलपमेंट का मतलब होता है कि इसमें डायरेक्ट porifera नहीं रेडी हो जाता है या उसका कोई स्मॉल स्ट्रक्चर नहीं होता है। इसमें पहले लार्वा बनता है और आपको पता है ये जो लार्वा होता है ये फ्लोट करता है, ये मूवमेंट करता है, लेकिन जब ये बड़ा हो जाता है, एडल्ट हो जाता है, तब ये सेसाइल हो जाता है। तो ये एक इंटरेस्टिंग चीज़ है। इसमें दो प्रकार के लार्वा होते हैं, एम्फीब्लास्टुला और पेरेन्काइमा लार्वा। तो इस तरह से इनका ये सेक्सुअल reproduction होता है। अब हम कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट पोरीफेरेंस के नाम देख लेते हैं। पहला है ल्यूकोसोलिनिया, सेकंड है साइकॉन, इसे अर्न स्पॉन्ज भी कहते हैं। थर्ड है यूप्लेक्टेला, ये वीनस फ्लावर बास्केट होता है। ये जापान में ये एक गिफ्ट के तौर पे शादी वगैरह में दिया जाता है। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि जापान में किसे, किस स्पॉन्ज को फ्लावर गिफ्ट के रूप में दिया जाता है, तो आप बता सकते हैं यूप्लेक्टेला, ठीक है। नेक्स्ट है यू यूस्पॉन्जिया, ये बाथ स्पॉन्ज के रूप में यूज़ होता है। स्पॉन्जिला आपको बताया मैंने, ये फ्रेश वाटर स्पॉन्ज होता है। नेक्स्ट है क्लियोना, ये बोरिंग स्पॉन्ज होता है। इसे बोरिंग स्पॉन्ज इसलिए कहते हैं क्योंकि इसका स्ट्रक्चर बहुत ही बोरिंग सा होता है। आप गूगल पे देखेंगे इसको डाल के तो आपको लगेगा कि हाँ ये बहुत ही बोरिंग है <laughs> शायद। नेक्स्ट है चालना, ये चालना जो होता है, ये इसको हम बोलते हैं मरमेड ग्लोव्स। इसका स्ट्रक्चर मैंने देखा है, आप देख सकते हैं गूगल पे। इसका स्ट्रक्चर है ग्लोव की तरह, हाथ में जो दस्ताना हम पहनते हैं वो ऐसा ही ये लगता है, इसलिए इसका नाम है मरमेड्स ग्लोव्स। तो ये हो गया आज का वीडियो कंप्लीट। आज आपको पोरीफेरेंस के बारे में सारी डिटेल मैंने आपको बता दी है। इनके मेंबर्स जो हैं इनके बारे में मैं बताऊंगी आगे, तो देखते रहिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए। Thank you so much, bye.